चलिए, इस वीडियो में हम सीखते है, division of polynomials, long division. क्योंकि एक और division होता है, उससे कहते है, synthetic division, जो हम कोई और वीडियो में सीखने हैं. इस वीडियो में हम long division सीखने बाद है. So, पहले हम simple example से start करते हैं, धीरे-धीरे examples को difficult बनाती है जाएगी. So, पहले example है, 15x cubed divided by x. तो इसका answer किया है, तो हम इससे इस तरह से समझ सकते हैं, उपर है 15x cubed. So, x multiplied by x multiplied by x, upon x, divided by x and upon x. So, एक x cancel हो जाता है, और इसका answer आ जाता है 15x squared. So, the first answer is 15x squared. दूसरा है 14x raised to 4, 14x raised to 4, तो हम चार बार x लिख रहे हैं, यह x अभी एक गुसरे से multiply हो रहे हैं, divided by x squared, so x multiplied by x, यह denominator है. So, यह एक x cancel हो गया, यह एक और x cancel हो गया, और इसका answer आया, 14x multiplied by x, which is x squared, तीसरा है, negative 12x squared, negative 12x multiplied by x, divided by 6x, so 6x, so यह x और x cancel हो गया, 6 1s are 6, 6 2s are 12, तो इसका answer आयेगा, minus 2x, negative 2x, चली, अब और फुरा से difficult questions को लिखते हैं, what is 4x squared minus 2x divided by 2x, so इसके अंदर हम long division का जो symbol हो इसके करेगे, और यहाँ पर हम यह divisor 2x को लिखते है, और वहाँ पर लिखेगे 4x squared minus 2x, इसे यहाँ पर, इसे यहाँ, तो सबसे पहले, हम यह 4x squared को 2x से divide करेगा, 4x squared divided by 2x, जैसे अब यहाँ उपर देखाँ, तो x cancel हो गया, 2 1s are 2, 2 2s are 4, x as it is, तो इसका answer आएगा 2x, यहाँ पर हम लिखेगे 4x squared, और अब हम इन दोनों को minus करेगे, subtract करेगे, तो वो subtract कैसे किया जाता है, तो जो नीचे वाले की sign है, वो है plus, और plus का opposite होता है minus, तो अब हम इसको 4x squared समझेगे, जबकि इसको हम समझेगे minus 4x squared, नीचे वाले को हम minus 4x squared समझेगे, यह जो plus की sign है, वो minus में convert होगे, बदल गे, और 4 minus 4, 0 होता है, तो हम simply इसको cancel करेगे, यह हम यहाँ पर 0x squared भी लिख सकते हैं, और इससे हम नीचे लाएगे, minus 2x, और उसी तरह से, अब हम यह minus 2x को भी 2x से divide करेगे, side way, minus 2x को भी 2x से divide करेगे, यहाँ पर बचा minus 1, तो यहाँ पर आएगा minus 1, और 2x multiplied by minus 1 is minus 2x, इसकी भी हम sign को change करेगे, sign को change इसले करेगे, क्योंकि हम subtract करेगे, तो यह कुछ ऐसा है, जैसे कि minus 2x जो उपर लिखा हुआ था, वो है, और जो नीचे लिखा हुआ था, वो minus 2x यह है, और हम यह दोनों को subtract करते, तो जब minus करेगे, तो यह नीचे वाली sign है, वो minus और minus plus हो जाएगा, और वो 2x है, और minus 2x और plus 2x होता है 0, तो इसी तरह से, हम minus 2x और plus 2x, जो 0 होता है, वो लिखेगे, तो यह remainder है, और यह इसका quotient और, तो इसका answer आएगा, 2x minus 1, उसी तरह से एक और question करते हैं यहापर, उसको मैं इस तरह से symbol में लिख दलता हूँ, 4x square जो divisor यहापर आएगा, और 8x raise to 4 minus 6x यहापर आएगा, तो सब से पहें लिए, यहापर आएगा, वे र गों को और आएगा आएगा आएगाए, यह इसको आएगा एगा, इसका और 8x, x, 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 divided by 4x, x, और यहाँ चांसल, यहाँ चांसल, 4 1s बढ़ा 4, 4 2s बढ़ा 8, खो यहाँ बचेगा, यहाँ आँ सो इसका answer एगा 2x squared, और 8 x raised to 4 as it is, sign होगी change, यह होगी है cancel, क्यों cancel होगी है? क्योंकि यह था plus, plus and minus is minus, 8 minus 1 is 0, और यहां पर 0 x raised to 4 लिक्टिक इस होगी, हम सीधा इसको नीचे होगा था है, minus 6x as it is, अब हम क्या करेंगे, हम यह minus 6x को भी divide करेंगे 4x square से, minus 6x divided by 4x square, तो 1x cancel हो, to 2, 2, 3, जा तो इसका answer आया, minus 3 upon 2x, लेकिन जब भी हम polynomial की बात करते हैं, तो denominator में कोई भी letter नहीं रहना चाहिए, अगर denominator में कोई भी letter या variable होता है, तो यह polynomial नहीं है, so this is not a polynomial, but definitely it's an expression, it's an expression, polynomial expression दो नो थोड़ी अलगोटा, so क्यूंके हम यहां पर कर रहे हैं division of polynomials, अब तो नहीं साटिक में देखा हो, it's a division of polynomials, not division of expressions, so क्यूंके यह एक polynomial ही नहीं है, हम इससे उपर नहीं लिखेगे, minus 3 upon 2x, so हमारे लिए यह directly remainder दे, so this is the quotient, while this is the remainder, चलिए, नेक्स सम्पे जाते है, यहां पर एक polynomial को डिवाइड किया जा रहा है, एक binomial से, सबसे पहले तो, यह polynomial को हमें standard form में लिखना है, so यह already standard form में ही है, x square plus 5x plus 6, और इससे भी एक standard form में लिखना है, जो already है, x plus 3, so now हमें यह x square को, यानि के पहले term को, यह पहले term से divide करना है, जैसे हमने पिछले examples में देखा था, so x square divided by x, तो एक x cancel हो जाता है, और यहां पर बचेगा x, यहां पर आगे हैं, अब क्या करना है, अब यह x को यह पूरे x plus 3 से multiply करना है, यह x को, x plus 3 से multiply करना है, यह रिपीट करना है, यह वाले x को, यह x plus 3 से multiply करना है, so x into x is x square, और x into 3 is 3x, so यह x square plus 3x, बराबर x square और x के नीचे लिखना है, like terms को बराबर like terms के नीचे लिखना है, पर हमें इन दोनों को subtract करना है, अब आप बार बार सोचतों के subtract क्यों करना है, वो sign change करते ही क्यों है, वैसे ही हम लोग कभी भी division करते है, let's say हमने किया 11 divided by 2, so हम बोलते है 2 5s 10, और हम यहां पर minus 2 लिखा, 2 5s आ तो positive 10 होते है, हमने minus इसलिए लिखा क्योंकि यह plus 10, कि sign change करके मुझे उसको negative किया, तो हम remainder find काना चाहते है, remainder find होगा, जब हमने subtraction किया होगा, हमने minus किया होगा, तो हम exactly यही चीज यहां भी करते है, x multiply by x, x square होता है, और 3 multiply by x, 3x ही होता है, तर हमें यह x square यह x square को minus करना है, और यह 5x को और यह 3x को भी minus करना है, और minus करने का तरीका यह है, कि sign को change कर दिया किया, so x square minus x square is 0, यह cancel कर देते हैं, और हमेशा हमें पहली sign और आखली sign लिखना है, so plus and minus is minus, 5 minus 3 is 2, 2x, sign of the greater one is plus, always जो बड़े नुमर की sign हो डाल पीची है, और यह plus 6 को as it is नीच होता है, अब हमें यही procedure repeat करना है, मतलब यह plus 2x को, हमें यह x से divide करना है, sign 2, so plus 2x को x से divide करना है, x और x के cancel, और हमें मिलता है plus 2, और अब अगर तो याद होगा, यह plus 2 को भी हम x plus 3 से ही multiply करेंगे, so plus 2 को x plus 3 से multiply करेंगे, so plus 2 into x is plus 2x, plus 2 into plus 3 याद पॉसित 3 याद पॉसित 3 is positive 6, so जस उसको एक किन चे लाग तर्म को लिग दल करें, और साइन को चेंज करनो, यह आम सा ब्राक्शन करना, plus and minus is minus, 2 minus 2 is 0, plus and minus is minus, 6 minus 6 is also 0, so इसका remainder is 0, so the quotient is x plus 2 and the remainder is 0. चली, एक और सुम करते हैं, x cubed minus 64 divided by x minus 4, तो सबसे पहले हमें x cubed minus 64 को, standard form या राधर index form में लिखना है, इसका मतलब है पहले x cubed लाएगा, पर x cubed के बाद डिरेक्ट जंप है constant number को, तो हमें लिखना है, plus 0x square, plus 0x minus 64, क्योंकि x cubed के बाद सीधा एक जंप है constant पे, तो x square भी नहीं है और x भी नहीं है, तो हमें वापे लिखना है, plus 0x square, plus 0x, divided by x minus 4, as it is, तो हम ये dividend point में लिखने हैं, तो x cubed, plus 0x square, plus 0x, minus 64, divided by x minus 4, तो सबसे पहले, हम ये x cubed को, is x से डिवाइड करेंगे, तो अज़र तो और लिखने हैं, तो और लिखने हैं, तो और लिखने हैं, हमें यह आपे करके बता तो, x cubed divided by x is x square, तो x square लिखती जिए, और फिर ये x square को, ये x minus 4 से मल्टिप्लाई करें, x minus 4, तो x into x, x square into x is x cube, minus 4x, इसको दोनों से मल्टिप्लाई करें, और ये ही x cube को, और minus 4x square को, बराबर like terms के साब से एक निजए क्लिक लेना, तो फिर sign change करें, ये positive था, ये negative हो जाएगा, ये negative था, ये positive हो जाएगा, x cube minus x cube is 0, plus and plus, always look at the first sign in the last sign, the first sign in the last sign, plus and plus is plus, 4 plus 0 is 4, 4x square, sign of the greater 1 is plus, plus 0x minus 64 as it is नीचे लिखे लिखे हो, अब हमें ये first term को, ये first term से divide करना, जो में आप लिखे लेतो, plus 4x square divided by x, x cancel हो गया, और बच्चा plus 4x, तो ये हमारे portion का second part है, plus 4x, और ये ही plus 4x को, हमें multiply करना है x minus 4 से, x minus 4, so, plus 4x into x is plus 4x square, plus and minus is minus 4, 4 होजा है 16x, so, हमें यहापे मिलेगा, plus 4x square, minus 16x, sign change, ये plus था थो minus हो गया, ये minus था थो plus हो गया, 4 minus 4 is 0, always with the first and the last sign, plus and minus is minus, 4 minus 4 is 0, और यहाँ पर भी first and the last sign देखना है, ये first sign है, ये last sign है, so, plus and plus is plus, 0 plus 16 is 16, 16x, 16 बड़ा नंबर है 0 के उकाबले, उसकी नहीं sign है plus, और minus 64 को as it is नीचे लिफ को, और अब एक और बार, plus 16x को डिवाइड करना है, ये x से, so, plus 16x, डिवाइड इवाइड एक्स, x और x cancel हो गया, और बचता है plus 16, so, plus 16x as it is, इस तरह से आप सब्सक्ते है, plus 16 को x minus 4 से बड़ाई करना है, तो, plus 16 into x is plus 16x, जो मैंने पेले से यहां पे लिख लिख लिए, and plus and minus is minus 16, फोजा 64, और ये ही minus 64 यहां पे लिख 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 लिख, और दोनों की signs को करते रहा है change, क्योंकि हम सब्सक्राइक तरहा, so, plus and minus is minus 16 minus 16 is 0, minus and plus is minus 64 minus 64 is also 0, so, यहां पर भी remainder है 0, so, portion है, x square plus 4x plus 16, और remainder है 0, एक और सम करते हैं, 6x दिख लिख 4 minus 3x square plus 7x minus 5, divided by x minus 2, तो सबसे पहले तो हम इसे standard formula, तो हो आएगा 6x raised to 4, 4 की बाद सिदा square है तो आएगा plus 0x cube minus 3x square plus 7x minus 5, to be divided by x minus 2, so, division के अंदर हैं, 6x raised to 4 plus 0x cube minus 3x square plus 7x square, 7x minus 5, और यहाँ पर लिख लिख लिएते हैं, x minus 2, तो सबसे पहले हम क्या करेगे, हम यह 6x raised to 4 को x से divide करेगे, so, 6x raised to 4 divided by x हमें मिलेगा 6x cube और वही 6x cube को हमें multiply करना है, x minus 2 से, so, x minus 2 से multiply करने पर आपको फिर से मिलेगा, 6x raised to 4 याद रखीगा, यह पिर से मिल जाएगा हमें, और आगया आएगा minus 6, 2s are 12x cube, minus 12x cube आएगा, so, इसको में यहाँ पर लिख लेता हूँ, 6x raised to 4, minus 12x cube, दोनों की साइन कर तो change, यह minus का plus हो गया, यह positive के negative हो गया, पहला वला cancel हो जाएगा, plus and plus is plus, 12 plus 0 is 12x cube, और 12 के new sign है plus, और बाकी सभी को as it is नीचे उतार लो, so, plus 12x cube को, मेरा मतलब है यह particular number को, हमें divide करना है इस से, पहले को पहले से divide करना रहेगा, तो एक x का हो जाएगा, अभी इसको बार-बार side में divide करने को ज़रोथ नीचे, एक-एक x कम लिख लिएगे हैं, तो यह हो जाएगा 12x square, so, plus 12x square को, अगर हम multiply करेगे x minus 2 से, तो हमें मिलेगा, plus 12x cube, again, वही मिल जाएगा, minus 12, 2 is a 24x square, so, यह ना पर हम लिखे के, plus 12x cube, minus 24x square, sign change, यह होगा, cancel, यह minus की sign change, यह plus होगे, यह यह माइनस और माइनस भी plus होता है, लिए उस वज़े से नीवी है, माइनस की sign को change करेगे plus square, now, look at the first and the last thing, minus and plus, minus and plus is minus, 24 minus 3, bigger number minus smaller number, is 21, x square, 24 is the bigger number, उसकी sign है plus, तो plus 21x square, और plus 7x, और minus 5, तो हम यूहीं लिखे लेगे, अब इसको side भी करने की जोरूत नहीं है, आप में से यूँ करना चाहते हो, कर सकता है, तो plus 21x square को, अगर x से divide करेगे, तो आएगा plus 21x, एक x का मुझाईदा, और यही plus 21x को, plus 21x को, अगर x minus 2 से multiply करेगे, so plus 21x into x is 21x square, minus 21x into 2 is 42x, और यहाप लिखेगे, plus 21x square, minus 42x, plus नहीं, minus, minus 42x, यह होजाएगी minus, यह होजाएगी plus, यह cancel होने के लिएगे था, plus and plus is plus, 42 plus 7 is 49x, minus 5, और अब हम एक और बार, यह 49x को, x से divide करेगे, तो अब देख सकते हैं, यहाँ पर कोशन है, q, k, square, पर x, पर constant, इसका मतलब यहाँ पर हमारा जो कोशन है, वो खतम होगे, पर अबीब कुछ सेबस बार, यह 49x को, यह 49 गो, यह x minus 2 से रुट्यप्लाइगे, 49 to the 98, यहाँ पर हाएगा, plus 49x, or minus 98, sign change, 49x cancel, minus and plus is minus, 98 minus 5 is 93, 98 बाराय तो सकी झुट्यप्लाइगे, plus 93, so this is the remainder, while this is the portion. Thanks for all.